दोस्तों आज हम कवर करेंगे मॉडर्न हिस्ट्री का very very important topic governor, governor general, viceroy. इन्होंने अपने कार्यकाल में कौन-कौन से महत्वपूर्ण कार्य किए, सीधे सीधे एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ये ऐसा टॉपिक है भाई, चाहे आप किसी भी लेवल का एग्जाम दे रहे हो, ये आपका पीछा नहीं छोड़ेगा जब तक आप इसे याद नहीं कर लोगे। हर एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, आपने हाल ही में देखा होगा। तो यहाँ से जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं उन सभी को हम ट्रिक से याद करेंगे और ये आपको चुटकियों में याद हो जाएंगे। तो भाई स्वागत है आप सभी का GK mahatmaji में। चलिए शुरू करते हैं फटाफट। तो सबसे पहले बात करते हैं रॉबर्ट क्लाइव की। इनसे तीन पॉइंट बनते हैं। पहला तो ये कि भाई ये बंगाल के पहले गवर्नर थे, ठीक है। दूसरा, द्वैध शासन इनके समय में लगा। तीसरा, इन्होंने प्लासी की लड़ाई लड़ी। देखिए आपको पता ही होगा प्लासी की लड़ाई रॉबर्ट क्लाइव और बंगाल के नवाब सिराजुद्दौला के मध्य हुई थी, जिसमें बंगाल के नवाब हार गए थे और रॉबर्ट क्लाइव जीत गए थे और वो बने थे बंगाल के पहले गवर्नर। अब बात करते हैं द्वैध शासन की। देखिए द्वैध शासन का मतलब क्या होता है? देखिए कोई भी क्षेत्र है, अगर वहां पर शासन दो व्यक्तियों के हाथों में है तो वो कहलाएगा द्वैध शासन। देखिए रॉबर्ट क्लाइव के समय भू साम्राज्य, सैनिक संरक्षण आदि ईस्ट इंडिया कंपनी के हाथों में होता था और प्रशासन बंगाल का नवाब चलाते थे। यानी कि शासन दो व्यक्तियों के हाथों में हो गया, एक तो बंगाल के नवाब के हाथ में हो गया, दूसरा ईस्ट इंडिया कंपनी के हाथों में, और यह कहलाता था द्वैध शासन। ट्रिक से कैसे याद रखेंगे? देखिए रॉबर्ट क्लाइव, क्लाइव का बन जाएगा कलाई, और अपने कितनी कलाई है? दो कलाई है भाई, दो हाथ है, दो कलाई है अपने, और यहाँ है द्वैध शासन, द्वैध यानी कि दो, तो ये बिल्कुल इजी है ना, कलाई भी दो है और द्वैध शासन भी किसने चलाया? रॉबर्ट क्लाइव ने। देखिए रॉबर्ट क्लाइव के बाद लॉर्ड वेरेस्टल गवर्नर बने, फिर उनके बाद कर्टियर गवर्नर बने जो कि इतने इंपॉर्टेंट नहीं है। फिर नंबर आता है वॉरेन हेस्टिंग्स का, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। ये बंगाल के अंतिम गवर्नर थे और बंगाल के पहले गवर्नर जनरल थे। याद रखना दोस्तों, बंगाल के अंतिम गवर्नर थे वॉरेन हेस्टिंग्स और बंगाल के पहले गवर्नर जनरल वॉरेन हेस्टिंग्स। अब इनके समय में क्या क्या हुआ, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले रेगुलेटिंग एक्ट पास हुआ 1773 में। अब ये रेगुलेटिंग एक्ट क्या था? तो इस एक्ट के तहत ईस्ट इंडिया कंपनी के कार्यों को नियंत्रित किया गया और संसदीय प्रणाली को स्थापित किया गया, राजनीतिक कार्यों को मान्यता दी गई। अब इसे याद कैसे रखेंगे? देखिए वारेन हेस्टिंग्स, अब वारेन का हो जाएगा वार्निंग, वारेन वार्निंग, और यहां है रेगुलेटिंग, इसका हो जाएगा रूल रेगुलेशन, रेगुलेटिंग, सेम वही है ना। अब बंदा कह रहा है कि भाई वार्निंग देता हूं मैं आपको, आप अपने रूल में रहे, रेगुलेशन में रहे, यानी कि रेगुलेटिंग, और वार्निंग का हो जाएगा Warren. Next, Pitt's India act 1784।
ये भी वारेन हेस्टिंग्स के समय में हुआ। अब ये क्या था? तो देखिए रेगुलेटिंग एक्ट जो कि 1773 में पास हुआ था, उसके अंदर जो भी खामियां रह गई थी, जो भी कमियां रह गई थी, उन्हें दूर करने के लिए, अंग्रेजों के हित की रक्षा करने के लिए पिट्स इंडिया एक्ट सत्रह सौ चौरासी लाया गया। किसके समय में? वारेन हेस्टिंग्स के समय में। याद कैसे रखेंगे? देखिए वारेन को हम रिलेट कर रहे हैं वार्निंग से, और यहां है पिट्स इंडिया। पिट्स का बन जाएगा पीटना, पीटेगा, और इंडिया का इंडिया। अब बंदा कह रहा है कि भाई मैं आपको वार्निंग दे रहा हूं, अगर इंडिया के अंदर रूल रेगुलेशन से नहीं रहे ना तो पिटोगे इंडिया में, यानी कि पिट्स इंडिया, पिटोगे इंडिया में भाई, वार्निंग दे रहा हूं, वॉरेन हेस्टिंग हो गया ना। नेक्स्ट, पहले सुप्रीम कोर्ट की स्थापना 1774 में कोलकाता में किसके समय में हुई? वॉरेन हेस्टिंग्स के समय में। ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है एग्जाम में। और पहले न्यायाधीश कौन थे? एलिजा इम्पे। अब देखिए पहले सुप्रीम कोर्ट की बात हो रही है, किसके समय में स्थापित किया गया? वारेन हेस्टिंग के समय में। अब बंदा कह रहा है ए मैं तेरे को वार्निंग देता हूं, मेरे साथ चीटिंग मत कर, नहीं तो मैं तुझे सुप्रीम कोर्ट तक खींच के ले जाऊंगा। कहां तक ले जाऊंगा? सुप्रीम कोर्ट तक खींच के ले जाऊंगा। वार्निंग दे रहा है बंदा, बार बार वार्निंग दे रहा है कि मेरे साथ चीटिंग मत कर, चीटिंग करेगा तो मैं तुझे सुप्रीम कोर्ट तक खींच के ले जाऊंगा। वार्निंग दे रहा है, यानी कि वारेन हेस्टिंग्स। नेक्स्ट, भारत का पहला समाचार पत्र द बंगाल गजट, या फिर हम कह सकते हैं द कलकत्ता जर्नल एडवाइजर, प्रकाशित हुआ किसके समय में? वारेन हेस्टिंग्स के समय। और ये किसके द्वारा प्रकाशित किया गया था? जेम्स ऑगस्टस 1780 में। और इन्होंने अपने समाचार पत्र में ईस्ट इंडिया कंपनी और अंग्रेजी सरकार की जमकर आलोचना की। फिर क्या था, कंपनी ने इनकी प्रेस को ही उठा लिया और इनका समाचार पत्र हो गया बंद। याद कैसे रखेंगे? देखिए सरकार ने इन्हें वार्निंग दी, यानी कि वारेन हेस्टिंग्स, कि भैया हमारे खिलाफ मत लिखो, हमारे खिलाफ मत छापो। ये नहीं माना वार्निंग को। हुआ क्या, सरकार ने इनकी प्रेस जब्त कर ली और पेपर बंद हो गया। Next, Asiatic Society of Bengal की स्थापना किनके समय में हुई? वारेन हेस्टिंग्स के समय में हुई। और किसके द्वारा की गई? सर विलियम जोन्स के द्वारा। अब ये सर विलियम जोन्स कौन थे? ये कोई गवर्नर नहीं थे, ये प्रसिद्ध विद्या पंडित और विद्या शास्त्री थे। इन्हें संस्कृत, फारसी, अरबी, जर्मनी, फ्रेंच, पुर्तगाली और स्पेनिश भाषाओं का बहुत अच्छा ज्ञान था। और इन्होंने एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल की स्थापना की। किसके समय में? वारेन हेस्टिंग्स के समय में। लॉर्ड कॉर्नवालिस, ये भी वेरी इंपॉर्टेंट है। देखिए इन्हें भारत में सिविल सेवा और पुलिस का जनक कहा जाता है, एग्जाम में पूछा गया है। और इन्हीं के समय में स्थायी बंदोबस्त लागू किया गया और श्रीरंगापट्टनम की संधि भी लॉर्ड कॉर्नवालिस के समय में हुई। ये तीन पॉइंट इंपॉर्टेंट है। अब देखिए लॉर्ड कॉर्नवालिस, अब देखिए स्टार्टिंग में है कार्न, कार्न का हो जाएगा कौन, और Wallis, Wallis police, Wallis police से वही सारी है ना। और यहाँ है सिविल सेवा और पुलिस का जनक। अब पुलिस का तो पुलिस हो गया, सेम वॉइस होगी। और पुलिस क्या करती है? सिविल सेवा। भाई जो सिविलियंस होते हैं उनकी सेवा करती है पुलिस।
और कार्नावालिस में लास्ट में आ रहा है वालिस यानी कि पुलिस, तो लॉर्ड कार्नावालिस क्या हो गए? सिविल सेवा और पुलिस के जनक। भूल मत जाना मेरे भाई। एक क्वेश्चन और बनता है यहां से, देखिए सिविल सेवा के तहत उच्च पदों की नियुक्ति के लिए प्रतियोगिता परीक्षा की शुरुआत किसने की? तो वो की थी लॉर्ड डलहौजी ने। किसने? लॉर्ड डलहौजी ने की थी। इसके बारे में हम आपको आगे बताएंगे। नेक्स्ट है स्थायी बंदोबस्त। अब ये क्या था? देखिए सत्रह सौ तिरानवे में 1793 में बंगाल, बिहार, उड़ीसा में भूमि कर योजना लागू की गई। अब ये योजना क्या थी? तो इस योजना के तहत जमींदारों को भूमि राजस्व का 90% भाग कंपनी को देना होता था और जमींदारों के पास बचता था 10% भाग। अच्छा भाई, ये योजना लागू की लॉर्ड कॉर्नवालिस ने, लेकिन ये बनाई किसने थी? सर जॉन शोर ने। किसने बनाई थी? सर जॉन शोर ने इसे बनाया था और लागू किया लॉर्ड कॉर्नवालिस ने। याद कैसे रखेंगे? कॉर्नवालिस, वालिस को हम पुलिस से रिलेट कर रहे हैं, वालिस पुलिस, और पुलिस क्या है भाई? कोई भी प्रोग्राम है, स्थायी बंदोबस्त कौन करती है? पुलिस करती है भाई। कोई भी छोटा मोटा प्रोग्राम हो गया, कोई नेता आ रहे हैं जा रहे हैं, तो वहां का स्थानीय बंदोबस्त कौन करेगी? पुलिस करती है मेरे भाई। नेक्स्ट, श्रीरंगपट्टनम की संधि, ये लॉर्ड कॉर्नवालिस और टीपू सुल्तान के मध्य हुई, यानी कि ये संधि लॉर्ड कॉर्नवालिस के समय में हुई। याद कैसे रखेंगे? कॉर्नवालिस, वालिस पुलिस, और यहाँ है श्रीरंगपट्टनम, श्रीरंग, श्री राम, हे श्री राम पुलिस से तो दूरी रखे, हे श्री राम मुझे कभी पुलिस स्टेशन मत दिखा। तो लॉर्ड कॉर्नवालिस यानी कि पुलिस किससे संबंधित होगी? श्रीरंगपट्टनम से। दोस्तों ये सिर्फ आपको रिलेट और याद कराने के लिए, पुलिस आपकी मदद के लिए होती है। नेक्स्ट, सर जॉन शोर, इनके समय में खारदा का युद्ध हुआ। ये युद्ध किनके मध्य हुआ? मराठों और निजाम के मध्य हुआ था खारदा का युद्ध, और किसके समय में? सर जॉन शोर के। Next very important, Lord Wellesley, इसे बंगाल के शेर के नाम से भी जाना जाता है और इसने प्रेस पर प्रतिबंध लगाया, सहायक संधि प्रणाली लागू की। किसने? लॉर्ड वेल्जली ने। और चौथा आंग्ल मैसूर युद्ध हुआ किसके समय में? लॉर्ड वेलेजली के समय में। अब देखिए लॉर्ड वेलेजली, वही सारी है जली, वेलेजली जली, जल जाना, जल बुंद जाना, और यहाँ है बंगाल के शेर के नाम से जाना जाता था इन्हें, तो बंगाल का हो जाएगा बंगला और शेर का हो जाएगा शेर। भाई बंदे ने बंगले पे ना शेर रख लिए तो लोग उसे देखकर जल गए, जलने लगे, यानी कि लॉर्ड वेलजली। नेक्स्ट, प्रेस पर प्रतिबंध लगाया किसने? लॉर्ड वेलेजली ने। अब यहां भी जली आ रही है। अब बंदा प्रेस कर रहा था, प्रेस करते करते पैंट जल गई, वेलेजली जली, पैंट जल गई, तो क्या किया उसने? प्रेस पर प्रतिबंध ही लगा दिया। बोला आज के बाद प्रेस ही नहीं करनी, प्रतिबंध लगा देता हूं। क्यों? क्योंकि भाई उसकी पैंट जल गई, जली, लॉर्ड वेलजली प्रेस पर प्रतिबंध लगा दिया। नेक्स्ट, सहायक संधि प्रणाली लागू की किसने? लॉर्ड वेलेजली ने। अब देखिए वेलेजली, जलना, जो जलते हैं ना एक दूसरे से बंदे, वो सहायक नहीं होते, सहायता नहीं करते एक दूसरे। क्यों? क्योंकि भाई वो आपस में ही जलने लग जाते हैं एक दूसरे को देखकर, तो सहायता थोड़े ना करेंगे। यानी कि सहायक संधि किसके समय में हुई? लॉर्ड वेल्जली के समय में। अब ये सहायक संधि क्या थी? देखिए, इस संधि का मुख्य लक्ष्य था ब्रिटिश राज्य का विस्तार करना और फ्रांसीसियों की बढ़ती ताकत को दबाना, और उन्होंने ऐसा किया भी। उन्होंने भारतीय राज्यों को फ्रांसीसियों का डर दिखाकर अपने साथ मिला लिया कि भाई आप हमारे साथ आ जाइए, फिर आपको फ्रांसीसी कुछ नहीं कहेंगे। ये सब कहलाई सहायक संधि। एक पॉइंट और यहां से निकलता है, एग्जाम में पूछा भी जा चुका है कि भाई सबसे पहले सहायक संधि किसने स्वीकार की? तो वह हैदराबाद के शासक थे जिन्होंने सबसे पहले अंग्रेजों की सहायक संधि को स्वीकार किया। देखिए, सहायक संधि प्रणाली की शुरुआत की थी फ्रांसीसी गवर्नर डुप्ले ने, लेकिन वो इस संधि को सही ढंग से लागू नहीं कर पाए। यह काम किसने किया? लॉर्ड वेलेजली ने, और इसका पूरा बेनिफिट लिया उन्होंने। नेक्स्ट, चौथा आंग्ल मैसूर युद्ध किसके समय में हुआ? लॉर्ड वेलेजली के। ये युद्ध किन किन के मध्य हुआ? अंग्रेजों और हैदर अली और उनके पुत्र टीपू सुल्तान के मध्य हुआ। इस युद्ध में टीपू सुल्तान मारे जाते हैं और ये युद्ध अंग्रेज जीत जाते हैं। देखिए, 1767 से 1799 तक चार युद्ध लड़े गए। पहला मैसूर युद्ध, दूसरा मैसूर युद्ध, तीसरा मैसूर युद्ध और चौथा मैसूर युद्ध, जो अंग्रेजों और टीपू सुल्तान व उनके पिताजी हैदर अली के मध्य हुआ। जिस और देखिए मेरे भाई, वीडियो थोड़ा लेंथी हो सकता है तो आप धैर्य रखिएगा, एक बार वीडियो को कंप्लीट जरूर देख लीजिएगा। अगर आप बीच में ही वीडियो को छोड़ देंगे तो ना आप इधर के रहेंगे ना उधर के रहेंगे। तो एक बार वीडियो को कंप्लीट देख लीजिए, ये सब कुछ आपको ईजिली समझ आ जाएगा। नेक्स्ट, सर जॉर्ज वार्लो 1805 से 1807 तक ये बंगाल के गवर्नर जनरल रहे। इनके टाइम में एक मुख्य घटना घटी, क्या? वेलोर का सिपाही विद्रोह। वेलोर जो कि प्रेजेंट में तमिलनाडु में स्थित है, वेलोर का विद्रोह पूरे एक दिन चला, जिसके दौरान विद्रोहियों ने वेलोर किले को जब्त कर लिया और लगभग 200 ब्रिटिश सैनिकों को मार डाला था। और ये विद्रोह हुआ 1806 में। याद कैसे रखेंगे? देखिए, सर जॉर्ज वार्लो और वेलोर, वार्लो है यहाँ और यहाँ है वेलोर, सेम वही है ना, तो ऐसे याद रखना। नेक्स्ट है लॉर्ड मिंटो, इनके समय में हुई अमृतसर की संधि। ये संधि राजा रणजीत सिंह और ईस्ट इंडिया कंपनी के मध्य हुई। इस संधि के तहत सतलुज पार की पंजाब की रियासतें अंग्रेजों के संरक्षण में आ गई थी। याद कैसे रखेंगे? लॉर्ड मिंटो, मिंटो को हो जाएगा मिनटों में, एक मिनट में, दो मिनट में, ऐसे। और यहाँ है अमृतसर कि भाई अगर किसी बंदे को अमृत मिल जाए ना तो वो मिनटों में उसे पीकर अमर हो सकता है। तो लॉर्ड मिंटो, मिनटों में क्या हो गया? अमर हो गया बंदा, यानी कि अमृतसर की संधि। नेक्स्ट, लॉर्ड हेस्टिंग्स, इनका कार्यकाल 1813 से 1823 तक रहा। देखिए, एक हमने पीछे पढ़ा था वारेन हेस्टिंग्स, तो ये लॉर्ड हेस्टिंग और वारेन हेस्टिंग दोनों अलग अलग थे।
वारेन हेस्टिंग ने क्या क्या किया था हमने आपको ट्रिक से बताया भी था, एक बार देख लेते हैं। रेगुलेटिंग एक्ट आया था सत्रह सौ तिहत्तर में, पिट्स इंडिया एक्ट आया था सत्रह सौ चौरासी में, पहले सुप्रीम कोर्ट की स्थापना हुई थी सत्रह सौ चौहत्तर कोलकाता में। भारत का पहला समाचार पत्र द बंगाल गजट इन्हीं के समय में प्रकाशित हुआ था और एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल की स्थापना भी इन्हीं के समय में हुई थी। किनके? वारेन हेस्टिंग के समय में। अब बात करते हैं लॉर्ड हेस्टिंग की। देखिए इनके समय में नेपाल युद्ध हुआ। लॉर्ड हेस्टिंग ने नेपाल के राजा के साथ युद्ध किया और उसे युद्ध में पराजित किया। इसके तहत उन्होंने संधि की, वो संधि कहलाई संगोली की संधि। ये संगोली प्रेजेंट में बिहार में है। इस संधि के तहत नेपाल से शिमला, देहरादून, नैनीताल और कुमायूं क्षेत्र को भारत में मिला लिया गया। नेक्स्ट आता है पिंडारियों का दमन। किसके समय में हुआ? लॉर्ड हेस्टिंग के समय में। अब ये पिंडारी कौन थे? तो मराठा क्षेत्र के कुछ हिंदू व मुसलमान थे जो कि ब्रिटिश कंपनी को लूटते थे, उन्हें लुटेरे की संज्ञा दी गई थी और ये कभी-कभी व्यापारियों को भी लूट लेते थे। तो ये सरदर्द बने हुए थे ब्रिटिश कंपनी के लिए, तो इनका दमन किया गया किसके समय में? लॉर्ड हेस्टिंग के समय। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन पूछे गए हैं। अब क्वेश्चन ये भी पूछ सकते हैं कि भाई पिंडारियों के सरदार कौन थे? अमीर खां, वसीम मोहम्मद, करीम खां और चीतू खां, ये चार मुख्य सरदार थे पिंडारियों के। Next most important Lord William Bentinck, ये भारत के प्रथम गवर्नर जनरल थे। एक बार क्वेश्चन पूछा गया था कि लॉर्ड विलियम बेंटिक भारत के गवर्नर जनरल बनने से पहले कहां पर कार्यरत थे? ये पहले मद्रास के गवर्नर थे और कब नियुक्त किए गए थे? 1803 में। देखिए इनके समय में बहुत अच्छे कार्य किए गए और कोई भी युद्ध नहीं लड़ा गया। क्या क्या कार्य थे देखते हैं। देखिए सबसे पहले तो इन्होंने सती प्रथा पर रोक लगाई अठारह सौ उनतीस में। देखिए राजा राम मोहन राय प्रयास कर रहे थे कि सती प्रथा पर रोक लगा दी जाए और उनका सहयोग किया लॉर्ड विलियम बेंटिक ने और आखिरकार सती प्रथा पर रोक लगा दी गई अठारह सौ उनतीस में। दूसरा क्या कार्य किया गया? ठगी प्रथा पर रोक लगाई गई अठारह सौ तीस में। और उसके बाद क्या किया गया? कोलकाता मेडिकल कॉलेज की स्थापना की गई अठारह सौ पैंतीस में। किसके समय में? लॉर्ड विलियम बेंटिक के समय। इन्हें ट्रिक से भी याद करेंगे, एक बार वैसे देख लेते हैं। उसके बाद अंग्रेजी को शिक्षा का माध्यम बनाया गया, किसके समय में? लॉर्ड विलियम बेंटिक के समय में। नेक्स्ट, सरकारी सेवाओं में भेदभाव का अंत किया गया, किसके तहत किया गया? चार्टर एक्ट 1833 के तहत। और ये किसके समय में आया? लॉर्ड विलियम बेंटिक के समय। नेक्स्ट, नहरें, सड़कें एवं तालसी सार्वजनिक सुविधाएं भी लोगों को उपलब्ध कराई, यानी कि इन्होंने बहुत अच्छे अच्छे काम किए। अब ट्रिक से देख लेते हैं। अब देखिए लॉर्ड विलियम बेंटिक, बेंटिक का हो जाएगा बैटिंग, बेंटिक बैटिंग हो जाएगा। क्रिकेट में बैटिंग करते हैं ना प्लेयर, उस बैटिंग की बात कर रहे हैं। सती प्रथा बिल्कुल ईजी है। और उसके बाद आती है ठगी प्रथा। अब देखिए बात हो रही है बेंटिक यानी कि बैटिंग की, अब बंदा बेचारा बैटिंग के लिए गया और एक बॉल में ही आउट हो गया, तो वो अपने आप को ठगा सा महसूस कर रहा है। ऐसा लग रहा है उसको जैसे उस किसी ने ठग लिया हो। पूरे 20 ओवर उसने फील्डिंग की और पहली बॉल पर ही आउट हो गया, बैटिंग ही नहीं कर पाया, तो वो ठगा सा महसूस कर रहा है कि यार यार इतनी फील्डिंग की और एक बॉल में ही आउट हो गया। तो लॉर्ड विलियम बेंटिक हो गया ठगी प्रथा से संबंधित। नेक्स्ट, कोलकाता मेडिकल कॉलेज की स्थापना 1835 में किसके समय में? लॉर्ड विलियम बेंटिक। बेंटिक यानी कि बैटिंग किसने की जबरदस्त? भाई कोलकाता मेडिकल कॉलेज टीम जो थी ना, उसने जबरदस्त बैटिंग की आज और वो मैच जीत गए। नेक्स्ट, अंग्रेजी को शिक्षा का माध्यम बनाया किसके समय में? लॉर्ड विलियम बेंटिक। बेंटिक यानी कि बैटिंग, और बैटिंग की शिक्षा हमें कहां से मिली? अंग्रेजों से मिली थी ना मेरे भाई, अंग्रेजों ने ही इसकी शुरुआत की थी ना क्रिकेट की। बाद में तो हम उनके गुरु बन गए, लेकिन शुरुआत कहां से हुई, शिक्षा कहां से मिली? अंग्रेज। नेक्स्ट, सरकारी सेवाओं में भेदभाव का अंत किसके किया गया? लॉर्ड विलियम बेंटिक के समय में। किसके तहत? चार्टर एक्ट 1833 के तहत। अब क्या कह रहे हैं देखिए, बेंटिक यानी कि बैटिंग, कि भाई जो जबरदस्त बैटिंग करेगा ना, सरकार उसके साथ कोई भेदभाव नहीं करेगी, उसे इंडियन टीम में ले लिया जाएगा, लेकिन शर्त यह है उसे जबरदस्त बैटिंग करनी पड़ेगी। नेक्स्ट, नहरों, सड़कों एवं तालाबों जैसी सार्वजनिक सुविधाओं का निर्माण करवाया। अब इसे बैटिंग से रिलेट करेंगे। भाई देखिए, इंडिया में बैटिंग का, क्रिकेट का इतना क्रेज है, जहां भी जगह मिले, सड़क हो, नहरें हो, तालाब हो, बस क्रिकेट शुरू हो जाती है, बैटिंग शुरू हो जाती है। यानी कि Lord William Bentinck. Next, Charles Metcalfe 1835 से 1836 तक ये भारत के गवर्नर जनरल रहे। इनके समय में महत्वपूर्ण कार्य किया गया, प्रेस को स्वतंत्रता दिलाने का कार्य। अच्छा, प्रेस पर प्रतिबंध किसने लगाया था? लॉर्ड वेलजली ने। जली, भाई पैंट को प्रेस कर रहा था, वो पैंट जल गई, वेलजली जली, तो फिर उसने प्रेस पर प्रतिबंध लगा दिया। समाधान क्या निकाला गया कि भाई मैट बिछा लो ना, मैट बिछाकर प्रेस करो, नहीं चलेगी। और यहां है मैट कॉफ, मैट आ गया ना, दरी बिछा लो, मैट बिछा लो, फिर प्रेस करो, नहीं चलेगी। तो प्रेस को स्वतंत्रता किसने दिलाई? चार्ल्स मैटकॉफ ने, मैट ने, दरी ने। दोस्तों थोड़ा फनी जरूर है लेकिन याद हो रहा है ना, बस। नेक्स्ट, लॉर्ड ऑकलैंड 1836 से 1842 तक भारत के गवर्नर जनरल रहे। इनके समय का कार्य है जीटी रोड की मरम्मत कराना। अब ये जीटी रोड क्या है तो आपको पता होगा मेरे भाई, शेरशाह सूरी ने इसका निर्माण करवाया था और प्रेजेंट में ये नेशनल हाईवे 1 और नेशनल हाईवे 2 के रूप में जाना जाता है मेरे भाई। तो जीटी रोड किससे संबंधित हो गया? लॉर्ड ऑकलैंड से। नेक्स्ट है, भारतीय विद्यार्थियों को डॉक्टरी की शिक्षा हेतु देश जाने की अनुमति मिली किसके समय में? लॉर्ड ऑकलैंड के समय में। तो दोस्तों लॉर्ड ऑकलैंड के समय के ये दो महत्वपूर्ण कार्य थे, जीटी रोड की मरम्मत की गई और भारतीय विद्यार्थियों को डॉक्टरी की शिक्षा हेतु विदेश जाने की अनुमति मिली। नेक्स्ट, एलन ब्रो 1842 से 1844 तक भारत के गवर्नर जनरल रहे। इनके समय में दो मुख्य कार्य हुए, दास प्रथा का अंत हुआ 1843 में और सिंध का विलय किया गया। अब देखिए एलन ब्रो के स्टार्टिंग से एल को निकालेंगे, ये बन जाएगा नब्रो, नैरो, नेब्रो, नैरो, लेकिन बंदा रो रहा है। क्यों? क्योंकि भाई उसे दास बना के रखा गया है, दास प्रथा। अब किसी को दास बना लेंगे तो खुश कैसे रहेगा, वो तो रोएगा ना। तो एलन ब्रो, रो, रो की वही सारी है तो समझ लेना बंदे को दास बना के रखा था, इसलिए वो रो रहा था। दोस्तों आपको रिलेट और याद कराने के लिए देख लो बंदा कितना सॉलिड था एलन ब्रो, दास प्रथा का अंत कर दिया। उसके बाद है लॉर्ड हार्डिंग, 1844 से 1848 तक भारत के गवर्नर जनरल रहे। इन्होंने नरबलि प्रथा का दमन किया। देखिए नरबलि प्रथा को समाप्त करने में लॉर्ड डलहौजी का भी महत्वपूर्ण योगदान था, यानी कि ये दोनों ही संयुक्त रूप से इसमें भागीदार थे। अब बात करते हैं लॉर्ड डलहौजी की, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, 1848 से 1856 तक ये भारत के गवर्नर जनरल रहे। क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि भाई निम्न में से किस गवर्नर जनरल को आधुनिक भारत के निर्माता के रूप में जाना जाता है, तो कौन होगा? लॉर्ड डलहौजी। डलहौजी में वही सारी है ना, डलहौजी। कोई बंदा बोल देता ना कि आप तो डल हो जी, पढ़ाई में आप तो डल हो जी, लेकिन ये नहीं पता जो बंदा डल होता है ना वो ही निर्माण करता है आधुनिक। आधुनिक भारत का निर्माण कौन करेगा? जो डल होगा, डल हो जी, वो ही आधुनिक भारत का निर्माण करेगा मेरा भाई। नेक्स्ट, इनके समय में रेलवे का विकास हुआ। पहली रेल डलहौजी के शासनकाल में अठारह सौ तिरपन में मुंबई से थाने के बीच चली। दो क्वेश्चन बनते हैं, कब चली? अठारह सौ तिरपन में, और कहां से कहां तक चली? मुंबई से थाने के बीच चली। आप सभी जानते होंगे, बिल्कुल इजी है। नेक्स्ट, लॉर्ड डलहौजी के समय में संचार प्रणाली यानी कि विद्युत तार सेवा की शुरुआत की गई। पहली संचार सेवा आगरा और कलकत्ता के बीच शुरू हुई। उसके बाद डाकघर अधिनियम पास हुआ। किसके समय में? लॉर्ड डलहौजी के समय में। डाक टिकट का प्रचलन शुरू हुआ। दो क्वेश्चन बन सकते हैं, डाक टिकट का प्रचलन किसके समय में शुरू हुआ? लॉर्ड डलहौजी के समय में। और डाकघर अधिनियम किसके समय में पास हुआ? लॉर्ड डलहौजी के समय में। याद कैसे रखेंगे? अब देखिए डलहौजी, अब बंदा कह रहा है कि डलहौजी डलहौजी, भाई बंदा वाक्य में ही डल है। क्यों? रेलवे का विकास यानी कि रेलवे का टेस्ट नहीं क्लियर कर पाया। संचार प्रणाली, दूरसंचार विभाग के एग्जाम दिए, उसमें भी फेल हो गया। क्यों? क्योंकि डल है। नंबर तीन, डाकघर अधिनियम यानी कि पोस्ट ऑफिस के फॉर्म निकले थे, डाकघर के फॉर्म निकले थे, उसमें अप्लाई किया लेकिन पास नहीं कर पाया। क्यों? क्योंकि डल है, यानी कि डलहौजी। और क्या क्या कार्य हुए डलहौजी के समय में? मेरठ में तोपखाना स्थापित किया गया। अब पेरेंट्स हो गए दुखी, अगर तो डल है डल है, इतना गुस्सा आता है कि इसे तोप से उड़ा दे। तोपखाना संबंधित हो गया डलहौजी के। अरे डल बच्चा है, ऐसा गुस्सा आता है कि तुझे मैं तोप से उड़ा दूं, एक भी टेस्ट क्लियर नहीं कर रहा तू। नेक्स्ट, शिमला को ग्रीष्मकालीन राजधानी बनाया गया। किसके समय में? लॉर्ड डलहौजी में। अब पता चला कि भाई बंदा डल क्यों है, भाई गर्मियों में तो वो शिमला घूमने चला जाता है दो दो महीने, पढ़ाई कैसे करेगा, इसलिए वो डल हो गया। क्यों हो गया डल? क्योंकि गर्मियों में शिमला घूमने चला जाता था, पढ़ाई तो की नहीं, डल हो गया, Dalhousie. Next point very very important, civil सेवा में प्रतियोगिता परीक्षा की शुरुआत की गई किसके द्वारा? लॉर्ड डलहौजी के द्वारा। अब देखिए डलहौजी डलहौजी, डलहौजी, सब कह रहे डलहौजी डलहौजी, लेकिन बंदे गुस्सा आ गया, तुम मुझे डलहौजी कह रहे हो, मैं सिविल सेवा प्रतियोगिता की परीक्षा को क्लियर करके दिखाऊंगा, क्लियर करके दिखाऊंगा। मुझे डलहौजी डलहौजी बोल रहे हो ना, मैं सिविल सेवा प्रतियोगिता की परीक्षा को क्लियर करूंगा। एक पॉइंट और नोट कीजिए, देखिए पहले भारतीय आईएएस थे सत्येंद्र नाथ टैगोर, अठारह में पहले भारतीय आईएएस बने। अब ये तो बात हुई कि सिविल सेवा में प्रतियोगिता परीक्षा की शुरुआत किसने की, लॉर्ड डलहौजी ने। लेकिन भारत में सिविल सेवा का जनक किसे माना जाता है? फर्स्ट चैप्टर में आपको कराया था, इसका जवाब कमेंट्स बॉक्स में देना मेरे भाई, और मुझे पूरा विश्वास है इसका आप सही सही जवाब देंगे। ऑप्शन चाहिए ये लो, option A Lord Cornwallis, option B Lord Minto, option C Lord Hastings, option D Sir George Warlock. Next, हड़प नीति या फिर कह सकते हैं व्यपगत का सिद्धांत किसके समय में? लॉर्ड डलहौजी। अब डलहौजी से डल आ रहा है कि भाई अगर बंदा डल है ना तो लोग उसकी प्रॉपर्टी को, जायदाद को हड़प लेते हैं। बंदा डल है वो कुछ कर ही नहीं सकता, तो लोग क्या करेंगे, उसकी प्रॉपर्टी को हड़प लेंगे, हड़प नीति। अब ये हड़प नीति क्या थी? तो देखिए इस नीति के तहत ऐसे राज्य जिनका कोई भी उत्तराधिकारी नहीं था, अंग्रेजों ने जबरदस्ती अपने साम्राज्य में मिला लिया, ब्रिटिश राज्य में मिला लिया। और सबसे पहले मिलाया गया सतारा, जो कि महाराष्ट्र में होता है, 1848 में। फिर उसके बाद जैतपुरा अठारह सौ उनचास में, फिर संबलपुर अठारह सौ उनचास में, फिर उदयपुर, ये मध्य प्रदेश वाला उदयपुर है, अठारह सौ बावन में, फिर झांसी को हड़प लिया अठारह सौ तिरपन में, फिर नागपुर को हड़प लिया अठारह सौ चौवन में, फिर अवध को हड़प लिया अठारह सौ छप्पन में। अब बर्दाश्त से बाहर हो गया तो भाई हो गई अठारह सौ सत्तावन की क्रांति। देखिए अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बहुत से कारण थे, उनमें एक मुख्य कारण यह भी था अंग्रेजों की हड़प नीति, और भाई अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हो गई शुरू। अब नेक्स्ट आते हैं लॉर्ड कैनिंग। अठारह सौ छप्पन से अठारह सौ अट्ठावन तक भारत के गवर्नर जनरल रहे। इनके बाद वायसराय का पद बना दिया जाता है। तो पहले बात करते हैं लॉर्ड कैनिंग की। ये देखिए ये भारत के प्रथम वायसराय बने। कौन? लॉर्ड कैनिंग, याद रखना। और अठारह सौ सत्तावन की क्रांति इन्हीं के समय में हुई। देखिए जब अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुई उस समय भारत के गवर्नर जनरल लॉर्ड कैनिंग थे। अब अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद अठारह सौ अट्ठावन का अधिनियम आया। ये अधिनियम क्या था? इसके तहत भारत में कंपनी के शासन का अंत कर दिया गया और भारत की शासन व्यवस्था चली गई सीधी ब्रिटिश क्राउन के हाथों में, यानी कि शासन व्यवस्था पूरी तरह से इंग्लैंड सरकार के हाथों में चली गई। और फिर पद बनाया गया वायसराय का। वायसराय का मतलब क्या होता है? राजा का प्रतिनिधि। देखिए लॉर्ड कैनिंग जो कि भारत के अंतिम गवर्नर जनरल थे, उन्हें ही भारत का पहला वायसराय बनाया गया।
नेक्स्ट आईपीसी यानी कि भारतीय दंड संहिता की स्थापना 1860 में किसके समय में हुई? लॉर्ड केनिंग के समय में। और विधवाओं का पुनर्विवाह अधिनियम 1856 में लॉर्ड केनिंग के समय में हुआ। कोलकाता, मुंबई, मद्रास में विश्वविद्यालय की स्थापना, वो भी ब्रिटेन की तर्ज पर अठारह सौ सत्तावन में किसके समय में? लॉर्ड केनिंग के समय में। अच्छा, एक हमने पिछले चैप्टर में पढ़ा था, कोलकाता में मेडिकल कॉलेज की स्थापना 1835 में किसके समय में हुई थी? लॉर्ड विलियम बेंटिक के समय में। बेंटिक यानी कि बैटिंग कौन कर रहा जबरदस्त? कोलकाता मेडिकल कॉलेज ने बैटिंग की जबरदस्त और मैच को जीत ले गए। अब अठारह सौ सत्तावन की क्रांति और अठारह सौ अट्ठावन का अधिनियम बिल्कुल ईजी। अब बात करते हैं आईपीसी, भारतीय दंड संहिता, लॉर्ड केनिंग। देखिए केनिंग के स्टार्टिंग मारा है के नी, केनिंग के नी, के नहीं, के नहीं भाई, अगर अपराध करोगे तो दंड मिलेगा, दंड संहिता, दंड सहना पड़ेगा। तो भारतीय दंड संहिता की स्थापना किसके समय में हुई? लॉर्ड केनिंग। के नहीं भाई, अपराध करोगे तो दंड मिलेगा, भारतीय दंड संहिता। नेक्स्ट, विधवाओं का पुनर्विवाह अधिनियम। अब केनिंग ने क्या किया कि भाई अगर कोई विधवा हो गया तो वो पुनर्विवाह कर सकता है, उसके लिए वो अधिनियम ले आया अठारह सौ छप्पन में। केनिंग के नहीं, केनिंग के नहीं भाई, अगर कोई विधवा हो जाती है तो वो दोबारा से विवाह कर सकती है, और ये अधिनियम कौन ले आया? लॉर्ड केनिंग। के नहीं भाई, दोबारा से विवाह होगा। नेक्स्ट, कोलकाता, मुंबई, मद्रास में विश्वविद्यालय की स्थापना, वो भी ब्रिटेन के तर्ज पर। के नहीं भाई, केनिंग के नहीं भाई, हम विश्वविद्यालय बनाएंगे ना तो ब्रिटेन की तर्ज पर बनाएंगे, अच्छी शिक्षा देंगे आप। नेक्स्ट, लॉर्ड मेयो अठारह सौ उनहत्तर से अठारह सौ बहत्तर तक भारत के वायसराय के पद पर रहे। पहला कार्य प्रथम जनगणना अठारह सौ बहत्तर में। देखिए ये प्रथम जनगणना थी जो अठारह सौ बहत्तर में हुई थी, जबकि नियमित जनगणना शुरू हुई थी अठारह सौ इक्यासी में। उसके बारे में हम आपको आगे बताएंगे। एक क्वेश्चन और बनता है, वह कौन अंग्रेजी वायसराय थे जिनकी भारत में हत्या हुई? तो वो थे लॉर्ड मेयो। देखिए पोर्ट ब्लेयर में, जिसे काला पानी कहा जाता था, वहां पर ये गए थे कैदियों को देखने के लिए और वहीं पर इनकी हत्या कर दी गई थी। ये एग्जाम में पूछा भी जा चुका है। याद कैसे रखेंगे? देखिए लॉर्ड मेयो, अब मेयो से वो इशारी है मैं ओ, ये बात करें उस मैं की जो इंसान के अंदर मैं आ जाती है ना कि मैं ही हूं, सब कुछ मैं ही हूं, मेरे से ऊपर कोई नहीं है, उस मैं की बात कर रहे हैं। और जिसके अंदर ये मैं आ जाती है प्रथम जनगणना, उसकी कभी भी गणना नहीं होती इंसानों में। क्यों? क्योंकि भाई उसके अंदर मैं आ जाती है, वो इंसानों वाली बात ही नहीं करता, तो उसकी गणना कभी नहीं होगी इंसानों में, यानी कि प्रथम जनगणना। और लास्ट में है पोर्ट ब्लेयर में इनकी हत्या हुई। अब देखिए बंदे के अंदर मैं आ गई, मैं आ गई ना तो लोग उनसे चिढ़ने लग गए और उसकी हत्या कर दी। तो भाई मैं की वजह से इनकी हत्या हुई, यानी कि लॉर्ड मेयो। अब कृषि विभाग की स्थापना, कृषि विभाग को कैसे रिलेट करेंगे? मेयो, मेघ, मेह, बारिश बोलते हैं ना किसान, हे भगवान मेह बरसा दे, हे भगवान मेघा को ले आ, मेघ मे, तो वो किसके लिए जरूरी होते हैं? कृषि के लिए। कृषि विभाग किससे संबंधित हो गया? लॉर्ड मेयो से, मेह बरसा दे भगवान। नेक्स्ट लॉर्ड लिटन 1876 से 1880 तक भारत के वायसराय रहे। ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। देखिए पहले अकाल आयोग की स्थापना की गई इनके समय में 1878 में, रिचर्ड स्ट्रेची की अध्यक्षता में, और इसे नाम दिया गया स्ट्रेची आयोग। अब देखिए लॉर्ड लिटन, लिटन से वो इशारी है लिया टन, क्या अनाज लिया मेरे भाई, कितना लिया, कई टन लिया अनाज भारत से अंग्रेजों ने। तो लिटन का हो गया लिया टन। अब टनों अनाज ले लिया तो मेरे भाई अकाल तो आएगा ना, अकाल पड़ गया भाई। अंग्रेजों ने लिया टनों अनाज भारत से, तो भारत में अकाल तो पड़ना ही था ना। तो पहले अकाल आयोग की स्थापना किसने की? लॉर्ड लिटन ने। और किसकी अध्यक्षता में? रिचर्ड स्ट्रेची की अध्यक्षता में, और उसका नाम दिया गया स्ट्रेची आयोग। अब देखिए भारत के लोगों से टनों अनाज ले लिया तो भारत के लोग आ गए स्ट्रेस में, स्ट्रेस में आ गए भाई, वो खाने के लिए दाना नहीं था, यानी कि स्ट्रेची आयोग, स्ट्रेस में आ गए, स्ट्रेची आयोग, ऐसे याद रख लीजिए। दोस्तों ये छोटे छोटे पॉइंट ही है जो एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं, आप इसे इग्नोर मत कीजिएगा। नेक्स्ट है भारतीय शस्त्र अधिनियम 1878 में। यह अधिनियम क्या था? तो देखिए इस एक्ट के तहत कोई भी भारतीय बिना लाइसेंस के हथियार नहीं रख सकता था। अब देखिए लॉर्ड लिटन, अब लिया टनो अनाज तो भारतीयों ने क्या किया? शस्त्र अधिनियम, भारतीयों ने अस्त्र शस्त्र उठा लिए, क्योंकि भाई उनका टनो अनाज ले रहे अंग्रेज, गुस्सा आ गया तो भारतीयों ने शस्त्र उठा लिए, यानी कि भारतीय शस्त्र अधिनियम किसके समय में आया? लॉर्ड लिटन के। नेक्स्ट वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट 1878 में। अब ये क्या था? तो देखिए इस एक्ट के तहत भारतीय समाचार पत्रों पर प्रतिबंध लगा दिया गया। अब देखिए अंग्रेज ले जा रहे हैं टनो अनाज यानी कि लिटन, भारतीयों ने अस्त्र शस्त्र तो उठा लिए, यानी कि भारतीय शस्त्र अधिनियम। अब उन्होंने चेतावनी भी दे दी कि भाई मत लो टनो अनाज वरना, वरना भुगतना पड़ेगा, यानी कि वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट। भारतीयों ने चेतावनी दे दी मत लो टनो अनाज वरना भुगतना पड़ेगा, वर्नाक्यूलर एक्ट। और एक काम किया था लिटन ने, सिविल सेवा की परीक्षा आयु को इस वर्ष से घटाकर 19 वर्ष कर दिया, लेकिन बाद में इसे फिर से 21 वर्ष कर दिया गया। अब बात करते हैं लॉर्ड रिपन की, जिन्होंने 1880 से 1884 तक भारत के वायसराय के पद पर कार्य किया। ये बहुत ही उदारक माने जाते हैं, इन्होंने भारतीयों के लिए बहुत से अच्छे अच्छे कार्य किए, इसीलिए फ्लोरेंस नाइटिंगेल ने रिपन को भारत का उद्धारक कहा है। अब देखिए लॉर्ड रिपन, रिपन को हम रिलेट करेंगे रिबन से, रिबन काटना। और सबसे पहले है स्थानीय स्वतंत्रता शासन का जनक किसे माना जाता है? लॉर्ड रिपन को। अब स्थानीय लोगों को स्वतंत्रता मिलेगी तो वो तो खुशी के मारे रिबन काटेंगे ना, लॉर्ड रिपन। नेक्स्ट, प्रथम नियमित जनगणना की शुरुआत 1881 में किसके समय में हुई? लॉर्ड रिपन के समय में। कंफ्यूज नहीं होना दोस्तों, ये प्रथम नियमित जनगणना है। और पहली जनगणना हमने आपको अभी पीछे बताया था 1872 में, किसने शुरू की थी? लॉर्ड मेयो ने। जिस बंदे के अंदर मैं होती है ना, उसकी गणना नहीं होती इंसानों में। अब भाई प्रथम नियमित जनगणना की शुरुआत हो रही है तो रिबन तो काटेंगे ना, अच्छा काम है भाई, और नियमित होगा तो रिबन काट कर उसका उद्घाटन करेंगे, यानी कि लॉर्ड रिपन, प्रथम नियमित जनगणना। नेक्स्ट, प्रथम कारखाना अधिनियम 1881 में किसके समय में? लॉर्ड। अब भाई प्रथम कारखाना कोई खोलेगा तो रिबन तो काटेगा ना, उद्घाटन करेगा उसको, नेताजी को बुलाएंगे, नेताजी रिबन काट दो, तो प्रथम कारखाना खोला तो रिबन काटा, यानी कि Lord Ripon. Next, Hunter commission 1882 में किसके समय में? लॉर्ड रिपन के समय। अब अंग्रेज इतने अत्याचारी थे, अगर कोई इंडियन रिबन काट देता था ना तो उसको हंटर मारते थे। अगर किसी इंडियन ने रिबन काट दिया तो अंग्रेज उसे हंटर मारते थे, यानी कि हंटर कमीशन किससे संबंधित हो गया? लॉर्ड रिपन से। अच्छा, ये हंटर कमीशन क्या था? इसके तहत प्राथमिक शिक्षा से संबंधित सुझाव दिए गए। नेक्स्ट, इल्बर्ट बिल विवाद अठारह सौ चौरासी में किसके समय में हुआ? लॉर्ड रिपन के समय। अब ये इल्बर्ट बिल क्या था? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। देखिए, इस बिल के तहत भारत में जो ब्रिटिश न्यायाधीश यानी कि जो न्यायपालिका थी और जो भारतीय न्यायाधीश थे उन्हें बराबर का दर्जा दिलाने की बात कही गई थी। बराबर का दर्जा, क्या इससे पहले बराबर का दर्जा नहीं था? नहीं था मेरे भाई। अगर कोई ब्रिटिश भारत में कोई अपराध कर देता था तो उसका मुकदमा ब्रिटिश न्यायाधीश ही सुनता था, ब्रिटिश न्यायपालिका ही सुनती थी, ना कि भारतीय न्यायाधीश। लेकिन लॉर्ड रिपन ने इस बिल के तहत यह अधिकार भारतीय जजों को देने का प्रयास किया और इसका जोरदार विरोध हुआ ब्रिटेन में, जिसे श्वेत विद्रोह के नाम से भी जाना जाता है। और लॉर्ड रिपन पर प्रेशर बनाया गया, दबाव बनाया गया। फिर क्या था, लॉर्ड रिपन ने त्याग पत्र दे दिया कि भाई अगर भारतीय न्यायाधीशों को बराबर का अधिकार नहीं दिया जाता है तो ये पकड़ो अपनी कुर्सी, ये पकड़ो अपना तामझाम, मुझे नहीं करना। इसीलिए लॉर्ड रिपन को भारत का उदारक कहा जाता है। था ना सॉलिड बंदा था ना Lord Ripon. Next, Lord Curzon 1899 से 1905 तक भारत के वायसराय रहे। क्या किया? बंगाल विभाजन 1905 में। अब कर्जन का हो जाएगा कर्ज, कर्जन कर्ज हो गया बंदे पर, तो उसने क्या किया, बंगाल यानी कि बंगला, अपने बंगले का विभाजन कर दिया, बंगले को बेच दिया कि भाई मुझे तो कर्ज हो गया बहुत सा, पैसे नहीं है, ले बंगले का विभाजन कर ले, बंगला है इसको बेच दे और कर्ज उतार ले। तो लॉर्ड कर्जन हो गए बंगाल विभाजन से संबंधित। नेक्स्ट, भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम पारित हुआ 1904 में, किसके समय में? लॉर्ड कर्जन के समय में। देखिए हमने आपको पीछे बताया था कि अठारह सौ सत्तावन में लॉर्ड कैनिंग ने कलकत्ता, मुंबई, मद्रास में विश्वविद्यालयों की स्थापना कर दी थी ब्रिटेन की तर्ज पर। अब यहां लॉर्ड कर्जन ने भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम पारित किया 1904 में। अब कर्जन का हो गया कर्ज कि भाई भारतीय अगर विश्वविद्यालय में पढ़ते थे ना तो उन्हें कर्ज लेना पड़ता था, बहुत कॉस्टली था, भारतीय कर्ज लेकर विश्वविद्यालय में पढ़ते थे, यानी कि भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम, लॉर्ड कर्जन कर्ज लेकर पढ़ते थे। एक पॉइंट और नोट कीजिए, देखिए 1902 में टॉमस रेलो की अध्यक्षता में विश्वविद्यालय आयोग गठित किया गया और 1904 में भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम पारित कर दिया गया। नेक्स्ट, लॉर्ड मिंटो द्वितीय 1905 से 1910 तक। अब ये लॉर्ड मिंटो द्वितीय है तो प्रथम कौन थे? प्रथम थे लॉर्ड मिंटो, भारत के गवर्नर जनरल थे 1807 से 1813 तक। इनके समय में एक कार्य हुआ था, अमृतसर की संधि। मिंटो यानी कि मिंट, अगर बंदे को अमृत मिल जाए ना तो वो मिनटों में उसे पीकर अमर हो जाएगा। याद कराया था ना आपको पीछे। और अब है लॉर्ड मिंटो द्वितीय। एक बात बताऊं भाई, किसी तो बताओगे तो नहीं ना, ये लॉर्ड मिंटो प्रथम के परपुत्र थे। इसने क्या किया, फूट डालो और राज करो की नीति पर कार्य किया और मिनटों में भारत के टुकड़े कर दिए। आ गया ना मिंटो, लॉर्ड मिंटो द्वितीय, मिनटों में भारत के टुकड़े कर दिए। सबसे पहले क्या किया, मुस्लिम लीग की स्थापना की 1906 में, फिर कांग्रेस विभाजन किया 1907 में, फिर पृथक निर्वाचन व्यवस्था की गई मुसलमानों के लिए 1909 में। यानी कि इसने ऐसे काम किए, फूट डालो राज करो नीति के तहत भाई मुस्लिम लीग की स्थापना कर दी कि मुसलमान अलग हो जाएंगे, ठीक है। फिर कांग्रेस विभाजन किया कि भाई कांग्रेसी भी आपस में अलग अलग हो जाएंगे। फिर पृथक निर्वाचन व्यवस्था कर दी कि मुसलमानों के लिए अलग चुनाव प्रक्रिया होगी। नेक्स्ट, गवर्नर जनरल की काउंसलिंग में एसपी सिंह की नियुक्ति की गई। ये भारतीय थे एसपी सिंह, इनकी नियुक्ति की गई गवर्नर जनरल की काउंसलिंग में। किसके समय में? लॉर्ड मिंटो द्वितीय के समय में। ये बढ़िया काम कराया, पता नहीं भूल चूक में हो गया कि। अब बात करते हैं लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय, 1910 से 1916 तक भारत के वायसराय रहे। अब ये लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय है तो प्रथम कौन है मेरे भाई? प्रथम थे लॉर्ड हार्डिंग, जो 1844 से 1848 तक भारत के गवर्नर जनरल रहे थे। अब लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय ने क्या किया, बंगाल विभाजन को रद्द कर दिया 1911 में। और बंगाल विभाजन किसने किया था? लॉर्ड कर्जन ने किया। दूसरा कार्य, दिल्ली को राजधानी बनाया, कब? 1912 में। और इससे पहले कहां थी? कोलकाता। इससे पहले राजधानी कोलकाता होती थी। 1912 में दिल्ली को राजधानी बनाया किसने? लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय ने। और एक कार्य हुआ, बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी यानी कि बीएचयू की स्थापना की गई 1916 में। किसके द्वारा? मदन मोहन मालवीय जी के द्वारा बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी की स्थापना 1916 में की गई। तो लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय के समय में ये तीन मुख्य कार्य थे। बंगाल विभाजन रद्द कर दिया गया, दिल्ली को राजधानी बनाया गया और बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी की स्थापना की गई 1916 में। अब बात करते हैं चैम्सफोर्ड, 1916 से 1921 तक भारत के वायसराय रहे। अब देखिए चैम्सफोर्ड, चश्मा और फोर्ड का फोड़ दूंगा, फोड़ दूंगी, चश्मा फोड़ दूंगी, बीवी कह रही है पति को, चैम्सफोर्ड चश्मा फोड़ दूंगी।
होम रूल आंदोलन 1916 में। होम रूल, घर के रूल नहीं पता तुझे, तुझे होम के रूल रेगुलेशन नहीं पता, चश्मा फुटवाएगा तू, चश्मा फोड़ दूंगी, चेम्सफोर्ड। नेक्स्ट, रोलेट एक्ट 1919 में। रोल एक्ट रोज लेट आता है, रोल एक्ट रोज लेट आता है ऑफिस से, चेम्सफोर्ड, चश्मा फुटवाएगा तू। नेक्स्ट, खिलाफत आंदोलन। अब बीबी जो है पति के खिलाफ हो गई, होम रूल, घर के रूल नहीं पता तुझे, रोलेट रोज लेट आता है, उसके खिलाफ हो गई, बोली चश्मा फुड़वाएगा तो चश्मा फोड़ूंगी, यानी कि चेम्सफोर्ड। नेक्स्ट, असहयोग आंदोलन। तू सहयोग नहीं करता, चश्मा फुड़वाएगा, खाना बनाने में सब्जी बनाने में सहयोग नहीं करता, असहयोग आंदोलन, सहयोग किया कर ना तो चश्मा फुड़वाएगा, चेम्सफोर्ड। अब ये रोलेट एक्ट क्या था, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। तो देखिए इस एक्ट के तहत भारतीयों को होने पर अरेस्ट कर लिया जाता था, जेल में डाल दिया जाता था। कोई बात हो ना हो, थोड़ा सा भी शक हो गया ना, उसको पकड़ के जेल में डाल देते थे। और ये रोलेट एक्ट जलियांवाला बाग हत्याकांड का कारण बना था। कैसे? देखिए डॉक्टर सतपाल और सैफुद्दीन किचलू को जब अंग्रेजों ने शक के आधार पर गिरफ्तार किया तो लोगों ने विरोध प्रदर्शन किया। कहां पर? अमृतसर में इकट्ठा होकर लोगों ने विरोध प्रदर्शन किया और यहीं पर कांड हुआ जलियांवाला बाग हत्याकांड 1919 में। तो चेम्सफोर्ड से संबंधित हो गया होम रूल आंदोलन, रोलेट एक्ट, खिलाफत आंदोलन, असहयोग आंदोलन, ये सभी हुए चेम्सफोर्ड के कार्यकाल में। नेक्स्ट, लॉर्ड इरविन 1926 से 1931 तक भारत के वायसराय रहे। इनके समय में साइमन कमीशन 1928 में आया, गांधी इरविन समझौता हुआ 1931 में, गोलमेज सम्मेलन का आयोजन हुआ 1930 में, 31 में और 32 में, तीन सम्मेलन हुए थे। अब देखिए साइमन कमीशन का विरोध किया लाला लाजपत राय ने और नारे लगाए कि भाई वापिस जाओ, पर इसका विरोध क्यों किया? देखिए इस कमीशन में जितने भी सदस्य थे वो सभी ब्रिटिश थे, कोई भारतीय सदस्य नहीं था, इसलिए इसका विरोध किया गया। और इसी के तहत अंग्रेज भारतीयों से कहा क्या तुम अपना खुद का कानून खुद बना सकते हो। फिर इसी क्रम में भारतीयों ने 1928 में एक रिपोर्ट पेश की जिसका नाम था नेहरू रिपोर्ट। अच्छा, ये नेहरू रिपोर्ट नेहरू जी ने पेश नहीं की, ये मोतीलाल नेहरू जी की अध्यक्षता में तैयार की गई थी। ये पॉइंट भी आप नोट डाउन कर लीजिए, एग्जाम में पूछा जा सकता है। नेहरू रिपोर्ट 1928 में मोतीलाल नेहरू जी की अध्यक्षता में तैयार की गई थी, ना कि जवाहरलाल नेहरू जी की में। गांधी इरविन समझौता, ये तो लॉर्ड इरविन है, तो गांधी जी इरविन इसी के समय में होगा, बिल्कुल इजी है। और भाई गोलमेज सम्मेलन 1930, 31, 32 लॉर्ड इरविन के समय में हुए, इनसे यही पॉइंट बनते हैं। गांधी जी ने कांग्रेस की तरफ से गोलमेज सम्मेलन 1931 में भाग लिया था। अच्छा, एक और भारतीय थे जिन्होंने तीनों गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया, वो कौन थे? भीमराव अंबेडकर, जिन्होंने तीनों गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया था। अब बात करते हैं लॉर्ड लिनलिथगो, 1936 से 1943 तक भारत के वायसराय रहे। इनके समय में क्या हुआ? द्वितीय विश्व युद्ध उन्नीस से 45 तक चला और कांग्रेस मंत्रिमंडल द्वारा त्यागपत्र दिया गया उन्नीस किसके समय में? लॉर्ड लिनलिथगो के समय में। अच्छा भैया, कांग्रेस मंत्रिमंडल ने त्यागपत्र क्यों दिया? तो देखिए, द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान अंग्रेजों ने कह दिया कि भाई भारतीय हमारा समर्थन करेंगे इस युद्ध में, और उन्होंने भारतीयों से पूछा भी नहीं। इससे गुस्सा होकर, नाराज होकर कांग्रेस मंत्रिमंडल ने त्यागपत्र दे दिया उन्नीस सौ उनतालीस में। उसके बाद है ब्रिटेन में चर्चिल प्रधानमंत्री बने 1940 में। किसके समय में? लॉर्ड लिनलिथगो उस समय भारत के वायसराय थे। तो लॉर्ड लिनलिथगो से संबंधित यही इंपॉर्टेंट तथ्य है। द्वितीय विश्व युद्ध हुआ, कांग्रेस मंत्रिमंडल ने त्यागपत्र दिया, भारत छोड़ो आंदोलन हुआ और ब्रिटेन में चर्चिल प्रधानमंत्री बने। अब बात करते हैं लॉर्ड वेवेल की। ये 1943 से 1947 तक भारत के वायसराय रहे। इनके समय में नौसेना विद्रोह हुआ 1946 में। अब देखिए नौसेना नेवी, नौसेना नेवी, और यहां है Lord Wavell, naval Wavell navy, same वही है ना, वेवल नेवी, तो ऐसे याद रखें। और भाई संविधान सभा का गठन हुआ लॉर्ड वेवल के समय में, और एटली ब्रिटेन के प्रधानमंत्री बने समय में, लॉर्ड वेवल के समय में। नेक्स्ट लॉर्ड माउंटबेटन 1947 से 1948 तक भारत के गवर्नर जनरल रहे थे ये। देखिए 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को भारत आजाद हो गया। आजाद होते ही वायसराय का पद समाप्त कर दिया गया। क्यों? क्योंकि हमने आपको बताया था वायसराय का मतलब होता है राजा का प्रतिनिधि। जब भारत आजाद हो गया तो राजा का तो कोई औचित्य नहीं रहता ना, क्योंकि भारत स्वतंत्र हो चुका है। तो वायसराय का पद समाप्त करके वहां पर गवर्नर जनरल का पद फिर से बनाया गया। तो स्वतंत्र भारत के पहले गवर्नर जनरल कौन हुए? लॉर्ड माउंटबेटन, ठीक है। और माउंटबेटन योजना के तहत भारत को स्वतंत्रता मिली। उसके बाद आते हैं सी राजगोपालाचारी, 1948 से 1950 तक ये भारत के अंतिम व प्रथम गवर्नर जनरल थे। उसके बाद हमारा संविधान बनकर तैयार हो गया। 26 जनवरी 1950 को हमारा संविधान लागू हुआ। अब हमारे संविधान में गवर्नर जनरल के पद को हटाकर वहां राष्ट्रपति जी का पद बना दिया गया, जो आज तक चल रहा है। तो इस तरह से गवर्नर जनरल का पद समाप्त हुआ और राष्ट्रपति जी का पद आया। तो दोस्तों हमने पूरी कोशिश की है इजी से इजी भाषा में, लैंग्वेज में आपको समझाने की, ट्रिक से समझाने की, और इसी के साथ हमारा गवर्नर, गवर्नर जनरल और वायसराय वाला चैप्टर हो जाता है फिनिश। एक दो दिन में हम आपको एक 50 के प्रैक्टिस सेट भी बनाकर देंगे, तो वो भी आप जरूर सोल्व कीजिएगा। अब दे दीजिए इस प्यारे से सवाल का जवाब। क्वीन ऑफ डेक्कन के नाम से किसे जाना जाता है? बिल्कुल छोटा सा प्यारा सा क्वेश्चन, इसका सही जवाब कमेंट्स बॉक्स में दीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।